नमस्कार दोस्तो हूँ आपको बदोस्त वाकेता में आज में बात करना वाला कि किस तरह साब वीडियाइडोटनेट की एड्स को आप अपने गूगल के ब्लोगर में किस तरह से सेट अप कर सकते हो तो आज मैं आपको पूरी डिटर में बताऊंगा किस तरह साब को एड यू तो देखे वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारा अचनल सब्क्रेब नहीं कि तो सब्क्रेब कर लेजे साथ हो साथ इस बेल आइकन को भी प्रश कर लेजे ताकि आना वाले समय में आपको हमारे सब वीडियो की नोटे के पेशन मेलती रहे तो अब हम बा अब हम बात करते हैं कि आपको कीस तरह से apply करना है वगेरे तो यह मेडिया डोटे का simple website है सबसे पहले मैं आपको लोग आउड करकर के दिखाता हूं तक ही आपको आसानी से समझवाएं कि अप्यक्तुल आपको करना है देखें यह मेडियो प्यावन अब इस आपको साइन करना है इसके बाद क्या होगा कि टीम है वह आपकी वेबसेट को एनलाइज करेगी इसके बाद आपको एक-दो दिन के बाद एक मेल आज़ेगा इसके अंदर लिखाओका कि कॉंग्रुश लेशन यूर अकाउन और वेबसेट सक्सेस्फुली अबरून और आपको एडियूट हो चुका है इसके दर आपशय को देख सकते हो तो मुझे भी देखी मिने चाहाइब कि इस तरह से एड वगरे शू होती हैं तो ये मेडिया अब को व७ Shortly आ Πता नहीं होता हैं यह कि फावी टॉपिक लगेगा और वहां पर क्लिक करेगा तो आपको अर्निavour होगी देखिए इस तरह से में आपको एक एड पर क्लिक करने दिखाता हो वसके हमें की समय आपको जाव की यह मिल्किन आपको डिक देमोग दिखाता हूं इसके बाले का अलगते रिके से वर्क कर दिया है इसके अंदर धेर सारे कीगवड आपको देखा देगे इसमें से कोई भी परसन इसमें से कुछ सूस कर सकता है जैसे कि देखे पहले वाली लिंक पे क्लिक किया तो क्या होगा कि ओटोमेटिकली जो एड़े जिसने लगए है वहाँ पर रिड कर सकते हो अब हम बात करते कि अगर आपको मिडिया रूटेकर अपरूल लेना है तो किस तरह से लेना है सबसे पहले मैंने ही पहले विडियो में बताई था अब जो मैंने कि जो नेट पे कुछ विशा रीड किया था कि मीडिया रूटनेट का अपरूल लेने के लिए आपकी वेबसाइड में बहुत ही सारा ट्राफिक और जो जितना भी ट्राफिक आएगा वह यूएस यूके का चाहिए लेकिन जैसे कि देखे ये ब्लोगर यानि कि ये हमारा अपरूल हुआ है मीडिया रूटनेट में जो इसके मुतब एक मुझा नहीं लगता कि आपको बाहर से ट्राफिक जाए जैसे कि हम स्ट्राटस पर क्लिक करते हैं तो इसके अंदर आपको देखा देखा कि जो हमारे जिद्नी भी ट्राफिक है कुछ ट्राफिक तो खा इस तरह के आपको देखा देगा इस तरह का अपना डिजािन करके रखा है तो डिफिनिली मेरे खर साबको अब रूल मेज़े गाँ वह भी फास्ट अब रोल मेज़ेगा तो यह सब ही बात होगी इसके बाद हम एड़ पलेशमेट की बात करते हैं तो कुछ भी सिम्पल है एड्यूश के तरह भी आप सबसे पहले को मीडिया ड़क्या डेश्मन करना है इसके बाद एड़ यूनियट पर किलिख करना है वहाँ जाकर आपको अपके मुतबिख देखिए जैसे आप एड उनिट पर क्लिक करोगे इसके बाद आपके मुताबिक आपको जो भी पसंद आए इस तरह का कॉस्टमाइज आप एड यूनिट बना सकते हो क्रिएट एड यूनिट पर क्लिक करना है इसके बद आपको काफी सारे यहां पर ओप्शन मिल जागे जिस इसके बाद कलर कर्श्टमाजेशन अवलेबल है इसके अंदर आप अपनी वेबसेट के मुताब एक कलर कर सकता हो और आपको सेवन गोड गयाट कोड पर क्लिक करना है तो आपको वहां से कोड बिलेगा वहीं कोड को आपके आपके ब्लोगर में जाना है अब देखिए मैं देखाता हो कि इस तरह से आपको एड यूनिट पेस्ट करना है तो जैसे के देखिए पहला वाला यह एड यूनिट है अगर मुझे इससे ब्लोगर में एड करना है तो मुझे गयाट कोड पर क्लिक करना पड़ेगा जातो अपने भी बना सकतो हो इसके बाद आपको कोफे क ना चाहता हो वहां पर इसके बाद आपको शुलिक करना एस्ट में जावस्क्रीप और वहां पर प्सकोड को पेश्ट करना है और आपको शेव चैन्टिस पर क्लिक करना है तो आपका एड सक्सेस्फूली एड हो चुका है अब आपको देखिए इसे चेक करना कि क्या यह प आपको करते हैं, इसके बाद एक बार और बलोग को ऑपन करते हैं, ताकि आपको समझ मा tại कि किस तरह से वर्क चुका है, अब देखे बलोग ऑपन हो चुका है, अब हम चेक करते हैं कि क्या जो हमने रिसेंटली एड़ बने था वो शो होता या नहीं तो अब हम इसे स्कॉल करते हैं अब देखे आपको सक्सेस्फुल हो गया लेटस टॉपिक के ऊपर और एक नीचे दिखा देगा जो कि मैंने ओलड इस पर एड़ करके रखा था तो इस त अर्निंग भी आपको अच्छे तरह से हो जाएगी जब देखे में आपको पहले ही बता है था कि इसका बेनेफिट आपको यह की है कि सब भी यूजर को पता नहीं होता कि यह एड़ है कोई भी यूजर ने वेबसेट को विचेट की है तो इससे तो यह टोपिक लगेगी औ आपकी ब्लोगर की मुद्द से तो यह देखे सब कुछ आपको देखा देगा तो एक बार आपको अप्रूल भी लेकर तो आपको आस्तान से समझवाएगा कि अक्छुली में किस तरह से वर्क करता है इसके बाद एक और बेनेफिट में आपको बताता हूँ कि इसका देखे जैसे कि मैंने एक नजया ब्लोग बनेया तो गूगल को जो एडसेंस तो मुझे देखे यहाँ पर आप जैसे अर्निंग पर क्लिक करके तो आपको पतर से लगा कि आपका जो नजया ब्लोग है वो कौलिफाई नहीं है एडसेंस के लिए तो अगर आप इसे इवेंट्स डोट वायरफेस्ट डोटकॉम जिसमें मैंने हैपी इंडिपेंडेंस ने पर कुछ इवेंट ब्लोगिंग करके रखे तो इसके अंदर भी मैंने मीडिया डूटनेट की एडस लगा दी है अब देखे सबसे बिल जैसे इसे ट्राफिक आई कि तो इसमें भी अर नजदिक आता रहता है आपको इस तरह से आपकी ट्राफिक इंक्रिस हो जी रहेगी और इसके मतलब आपको और नहीं होगी जिब देखे मैं पोस्ट पर करता हूँ जैसे कि देखे आज है 21 जोलाई और मैंने कल एक पोस्ट को पॉब्लिश किया था इस पर आप देखे इद यह सबी बात हैं तो अगर मेरे खल से आपको यूडियो पसंद आया होगा और सब पुछ समझ में आगे होगा कि मेडिया रोटर किस तरह से वर्क करता है और किस तरह सब को इसे ब्लोगर में यूज़ करना है इसके अलवा देखे अगर आपको किसी भी प्रकार क्रोशन है वीडियो के रिलेटेड तो आप कमेट में पूछ सकते हो इसके अलवा हमारा फेस्बूक जो पेज है वहां पर भी आप जो किसी भी प्रकार क्वेशन है आप हुझे पूछ सकते हो डेफिनिटल में इसका आंसर आपको दोंगा और मैं आपको डेटल में बताऊंगा गा एक आपको अपरू मिल जाता है तो मेरे कास आपको अच्छा रहेगा आपको double earning होगी येटसेंस तो आपको हो हो रही है इसके सास्थ आपकी मेडियाविश की एडवीश होगी और दोनों से आपको अच्छी खासी अरनिंग हो जागी तो बस आसकर दोंगा रहें तक्ता थांक् झाल